दोस्तों ओम नमः शिवाय, मैं हिमांशु शर्मा आप सभी का हार्दिक हार्दिक अभिनंदन करता हूं। आज मैं जो भी तथ्य आपके सामने रखने जा रहा हूं वह शिव पुराण, लिंग पुराण या स्कंद पुराण से मैं आपकी सेवा में लेकर आया हुआ हूं। शिव जी के गले में कई तरह की मुंड मालाएं हैं। वह किसका मुंड है, कितने तरह का शिव जी के गले में मुंड माला है? जवाब है तीन। शिव जी के गले में तीन अलग अलग तरह की मुंड मालाएं हैं। सबसे पहला जो शिव जी के गले में मुंड माला है वह है राहु का। देखिए हुआ क्या था, जिस समय समुद्र मंथन हुआ उस समय एक राक्षस, यहां तक तो आप सभी जानते हैं कि वह देवों के लाइन में आकर बैठ गए और जैसे ही वह अमृत पान करने वाले थे, चंद्रदेव तुरंत नारायण से उनकी शिकायत किए, अरे प्रभु यह तो राक्षस है, मैं इसे पहचान गया हूं। नारायण ने क्या किया, अपने सुदर्शन चक्र से तुरंत उसके गले को काट दिए। वही जो सिर के ऊपर का भाग है, गले के जो ऊपर का भाग है, वह राहु कहलाया। और राहु तुरंत जब उनको पता चला अरे मेरी शिकायत तो चंद्रदेव के द्वारा की गई है, वह तुरंत चंद्रदेव के पीछे पड़ गए। चंद्रदेव इधर भगते उधर भगते उधर भगते, हर बार पीछे पीछे उनको अपने राहु दिखाई देता। अंत में जब चंद्रदेव को कोई भी जगह नहीं मिला तो वह शिव जी के पास गए। शिव जी से निवेदन किए, भाई ऐसी ऐसी बात है, मैं तो देवों के हित के लिए यह कार्य को किया हूं और मैं बहुत बुरी तरीके से फंस गया हूं, अब मैं क्या करूं। शिव जी ने तुरंत चंद्रदेव को अपने जटाओं में स्थान दिया। जैसे ही राहुदेव को पता चला अरे चंद्रदेव तो शिव जी के पास पहुंच गए हैं, राहुदेव भी दौड़ते दौड़ते पहुंच गए। बोले प्रभु यह तो गलत है, आप तो देवों के देव हैं, आप यदि देवों के देवता हैं तो आप राक्षसों के भी देवता हैं, आप तो सभी के देवता हैं, आप तो पशुओं के भी देवता हैं, इसीलिए आपका एक नाम पशुपति भी है। अब मैं कैसे करूं? राहुदेव की बात सुनकर शिवजी बोले नहीं भाई आप भी सही बोल रहे हैं, आप एक काम करो, आप मेरे माला के रूप में आकर स्थापित हो जाओ। तो जो पहला मुंड था वह एक राहु का था। उसके बाद क्या हुआ, ऊपर चंद्रदेव बैठे हुए हैं जो अमृत से भरे हुए हैं, अमृत को रिप्रेजेंट करते हैं चंद्रदेव। नीचे राहुदेव। चंद्रदेव का डर के कारण बार बार पसीना निकलता था, वह पसीना जाता था राहुदेव के मुंह में, और जितने बार अमृतमय पसीना राहु के मुंह के अंदर जाता था उतने बार एक नया और राहुदेव का मुंड तैयार हो जाता था।
इस प्रकार से एक बहुत बड़े मुंड की माला शिव जी के गले में है, जो राहु के सिर की माला है, राहु के मुंड की माला है। मैं प्रारंभ में बोला तीन तरह की मुंड माला है, यह तो हो गई पहली बात। दूसरी माला जो है वह सती के मुंड की है। माँ पार्वती के रूप में जन्म लेने के पूर्व माँ पार्वती जिस भी रूप में अलग-अलग जन्मों में जन्म ली है, कभी सती के रूप में ली है, कभी और किसी रूप में ली है, हर बार उनके मुंड की माला जब मैया अपना शरीर छोड़कर ऊपर जाती थी तब हर बार उनके मुंड की माला शिव जी के गले में एक एक मुंड करके लगातार बढ़ता चला गया। दूसरी माला है जो शिव जी के गले में मुंड की, वह माँ सती की माला है या माँ पार्वती के पूर्व जन्मों की उनके सर की माला है। तीसरी जो माला है शिव जी के गले में, वह ब्रह्मदेव के सिर की माला है। इस प्रकार से तीन अलग-अलग तरह की मुंड माला शिव जी के गले में।